हम बात कर रहे हैं एनबीसीसी की। आज के दिन की बात करें तो फिलहाल स्टॉक में हमको एक परसेंट के ऊपर के अपसाइड के साथ स्टॉक जो है ट्रेड होता हुआ नज़र आ रहा है। हम देख सकते हैं इस वक्त स्टॉक एक सौ सोलह रुपये दस पैसे पर फिलहाल हमको ट्रेड होता हुआ नज़र आ रहा है। एक गिरावट के बाद एक जंप लिया था स्टॉक ने, रिजेक्शन फेस किया था 120 के आसपास से गिरावट आई थी तो इस लो को ब्रेकडाउन नहीं किया था। उस वक्त हमने कहा था कि यहाँ से एनबीसीसी का खेल पलट सकता है और हम देख सकते हैं अगेन जंप के साथ स्टॉक अपने इस हाई के आसपास अब ट्रेड होता हुआ नज़र आ रहा है। जहाँ से इससे पहले स्टॉक ने रिजेक्शन लिया था, एग्जैक्ट उसी लेवल से स्टॉक इस दफ़ा भी रिजेक्शन फेस करता नज़र आ रहा है। लेकिन चार्ट पैटर्न जिस हिसाब से हमको देखने के लिए मिल रहा है, हाई आ रहा है, उस अकॉर्डिंग हमको यहाँ से ब्रेकआउट होता हुआ नज़र आ सकता है, एनबीसीसी में तेज़ी देखने के लिए मिल सकती है। लेकिन इससे पहले भी वीडियो में हमने एक लेवल को डिस्कस किया था जिसको ब्रेकआउट करना इम्पोर्टेंट है लगातार बड़ी तेज़ी के लिए, उसको हम अगेन डिस्कस करने की इस वीडियो में कोशिश करेंगे। जहां से स्टॉक ने आप रिजेक्शन लिया है तो हम देख सकते हैं इससे पहले जहां रिजेक्शन फेस किया करता था वही इमीडिएट सपोर्ट का काम करेगा। 114, 115 का लेवल इसको ब्रेकडाउन कर जाता है तो नेक्स्ट सपोर्ट का काम करेगा 112 का लेवल, जहां रिजेक्शन फेस किया था हम देख सकते हैं। और तगड़े और इम्पोर्टेंट सपोर्ट का रोल प्ले करेगा ये जो इसका लो है 106, 107 का लेवल, जहां से गिरावट के बाद बाउंस बैक हो रहा है स्टॉक। अब यहाँ से इमीडिएट टारगेट देखने के लिए मिलेगा, यहाँ से बाउंस बैक होगा स्टॉक और हमको 120 का टारगेट दिखा सकता है। इमीडिएट टारगेट रहेगा अपना 120 का लेवल। और याद रखिए दोस्तों, ये 120 का ही लेवल है जिसको हमने इससे पहले डिस्कस किया है। 120 के लेवल को स्टॉक को ब्रेकआउट करना है और इसके ऊपर 2-3 दिन सस्टेन होना है लगातार बड़ी तेज़ी के लिए। अगर एनबीसीसी 120 के लेवल को ब्रेकआउट करके ऊपर 2-3 दिन सस्टेन हो जाता है तो फिर एक क्लियर कट अप ट्रेंड का सिग्नल रहेगा। फिर यहाँ से हमको 130 से लेके 140 तक के भी टारगेट एनबीसीसी शॉर्ट टर्म में दिखा सकता है, लेकिन कंडीशन रहेगी 120 के ब्रेकआउट करके उसके ऊपर सस्टेन होना।
अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।
वीडियो जो एजुकेशन पर्पज़ के लिए कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है।